Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel में। यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। केंद्रीय विद्यालय से वैकेंसीज आई हैं, चार अलग अलग स्टेट के चार अलग अलग केंद्रीय विद्यालय से वैकेंसीज हैं, तो डिटेल्स हम कवर करेंगे। इसमें बिना परीक्षा आप बन सकते हैं केंद्रीय विद्यालय शिक्षक, क्योंकि एग्जाम और पूरा जो प्रोसेस होता है वो काफ़ी लंबा चलता है। तो यहाँ पर आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि केंद्रीय विद्यालय संगठन के स्कूल में आप काम कर सकते हैं बिना एग्जाम, बिना रिटन एग्जाम दिए, केवल इंटरव्यू रहेगा। तो बाकी की डिटेल्स जैसे कौन-कौन से स्कूल हैं, कौन से स्टेट में है, जॉब लोकेशन, किस स्कूल में क्या वैकेंसी है, उसके लिए की या इंपॉर्टेंट डेट क्या है, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको वीडियो में एंड तक मिलेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं सभी डिटेल्स के लिए। तो जो सबसे पहली वैकेंसी है वो हम कवर कर लेते हैं। सबसे पहली वैकेंसी आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है, जिसमें कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर इंग्लिश के लिए है वैकेंसीज, और इसके बाद computer science, computer science, physics, chemistry, biology post graduate teacher, और ट्रेन ग्रेजुएट टीचर में SST, Hindi, English, science, maths and Sanskrit. सीधे साक्षात्कार, जैसे मैंने आपको बताया कोई एग्जाम नहीं, सीधे साक्षात्कार फोर्थ सितंबर 2023 को। ये पहली जो वैकेंसी आई है, पहला केंद्रीय विद्यालय, अभी और तीन बचे हैं। केंद्रीय विद्यालय झगराखंड से आई हुई है, केंद्रीय विद्यालय झगराखंड छत्तीसगढ़ में है, तो ये छत्तीसगढ़ से है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट आप नोट डाउन कर लें। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर भी फिलहाल जो अपडेट नहीं आई है, तो जैसे कि 4 सितंबर को वॉक इन इंटरव्यू है, तो आप स्क्रीनशॉट ले लें। अगर आप झगराखंड छत्तीसगढ़ में जाकर वॉक इन इंटरव्यू में इनमें से किसी सब्जेक्ट के लिए इंटरव्यू में शामिल होना चाहते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिलहाल ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट नहीं आई है, तो 2-3 दिन में आ जाएंगे अपडेट, तो आप जाकर वेबसाइट चेक कर सकते हैं। दूसरी वैकेंसी जो है वो दूसरी वैकेंसी दूसरा जो केंद्रीय विद्यालय है उसमें पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए English, maths, computer science, biology और हिंदी के लिए वैकेंसीज हैं, और TGT के लिए हिंदी एंड सोशल साइंस के लिए वैकेंसीज हैं। जो दूसरा केंद्रीय विद्यालय है उसका नाम है केंद्रीय विद्यालय शिव-, शिवहर, और ये इसके लिए वॉक इन इंटरव्यू 8 सितंबर 2023 को है, 8 सितंबर 2023 को। इसमें जो है, अ, ये स्कूल बिहार स्टेट में है, तो इसमें भी एग्जाम नहीं है, सिर्फ आपको जाना है, साक्षात्कार में उपस्थित होना यहाँ पे लिखा है, और इसके लिए कोई भत्ता देय नहीं होगा, मतलब वॉक इन इंटरव्यू है 8 सितंबर 2023 को। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट आई हुई है, तो आप ऑफिशियल वेबसाइट से चेक कर सकते हैं। ये शिवहर बिहार की ऑफिशियल वेबसाइट है। इसके अनाउंसमेंट सेक्शन में आप देखें सबसे पहले नंबर पे यही दिखाई दे रहा है, walk in interview for PGT TGT contractual post. तो ये दूसरी वैकेंसी होगी। तीसरी वैकेंसी की डिटेल कवर कर लेते हैं आप।
तीसरी वैकेंसी जो आई हुई है केंद्रीय विद्यालय से, उसे पोस्ट ग्रेजुएट टीचर इंग्लिश है। ट्वेंटी एट अगस्त को ही इसकी वॉक इन इंटरव्यू है, तो मतलब बिल्कुल पास है। TGT इंग्लिश और TGT मैथ्स के लिए है वैकेंसीज, और ये वैकेंसी कहाँ से आई हुई है ये भी हम देखेंगे। और कुछ पोस्ट है क्या, नीचे स्क्रॉल कर लेते हैं। तो तीन ही है, TGT मैथ्स, TGT इंग्लिश और T post graduate teacher English. और ये वैकेंसी आई हुई है केंद्रीय विद्यालय नया रायपुर से, तो नया रायपुर से आई हुई है, तीन ही है और इसकी ज़्यादा डेट भी नहीं है। इसकी भी ऑफिशियल वेबसाइट पर ये अपडेट आपको मिल जाएगी। ये देखिए वॉक इन इंटरव्यू 28 अगस्त, और इसके लिए तीन अलग अलग नोटिस हैं, तीन चार हैं, तीन हैं। Walk in interview for contractual teacher PGT English, TGT English and TGT maths on 28 August. तो ये नया रायपुर वाली जो वैकेंसी है ये भी अपडेट ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑलरेडी अवेलेबल है। नया रायपुर अगर आप पूछेंगे कि कहाँ पर है तो ये छत्तीसगढ़ में है। यहाँ पर देखेंगे, यहाँ लिखा है ना कॉन्टैक्ट अस में छत्तीसगढ़, तो ये छत्तीसगढ़ में है। तो नेक्स्ट एक और वैकेंसी रह गई, वो भी चेक कर लेते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी जो है इसमें भी काफ़ी सारी हैं वैकेंसीज, जैसे post graduate teacher Hindi, TGT Hindi, PGT economics, TGT English. तो ये PG post graduate teacher Hindi, post graduate teacher economics, train graduate teacher Hindi और train graduate teacher English. Second September 2023 को वॉक इन इंटरव्यू है और इसकी है विदिशा KVS, इस पर भी अभी अपडेट नहीं आई है। 27 अगस्त मतलब आज वीडियो बन रही है संडे को, संडे को न्यूज़पेपर में पब्लिश हुआ है, वेबसाइट पे आने में वक्त लग जाएगा। आप अगर जाना चाहते हैं वॉक इन इंटरव्यू के लिए तो विदिशा KVS की ऑफिशियल वेबसाइट चेक कर सकते हैं जाने के पहले, जैसे कि एप्लीकेशन फॉर्मेट वगैरह के लिए। और ये विदिशा सांची रोड मध्य प्रदेश में है। चारों जो लिंक्स हैं ऑफिशियल वेबसाइट के केंद्रीय विद्यालय के, वो मैं आपको प्रोवाइड कर देती हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बट विदिशा की वैकेंसी जो है केंद्रीय विद्यालय विदिशा का अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं आई है, और एक और मैंने आपको बताया वो भी अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आई है। तो होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। आप जाने के पहले जो वेबसाइट है वो चेक करते रहें। झगराखंड की भी नहीं आई है अभी तक वेबसाइट पर, और ये तो आ गई है, शिवहर वाली आ गई है। बाकी के लिए आप स्क्रीनशॉट ले चुके होंगे या फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक करते कर लें ऑफिशियल KVS वेबसाइट के ऑफिशियल लिंक्स के लिए।